सच्चे साथी एक बार की बात है राधा नाम की एक लड़की अपने पिता के साथ रहती थी उसकी मा बच्पन में ही गुजर गई थी वह अपने घर का काम करती फिर कॉलेज जाती थी कॉलेज जाते समय वहरोज रास्ते में एक जगा पच्चियों को दाना डालती थी उसके घर में भी दो पच्ची थे उनको भी वहरोज दाना डालती थी एक दिन उसको पच्चियों को दाना डालते समय जमिदार के बेटे ने देख लिया उसने अपने पिता से जाकर राधा से साधी करने की इच्छा जताई जमिदार ने राधा के पिता से बात करके अपने बेटे की साधी राधा से करा दी राधा अपने साथ घर के पिंजरे के दो पच्छी भी लेकर ससुरा ला गई वह उन पच्छीयों को रोज दाना डालती थी राधा की सास को यह बिल्कुल भी पसंद नहीं था वह उन पच्चियों को परिसान करती थी वह उनका दाना पानी जमीन पर फेक देती थी एक दिन राधा की सास ने पच्चियों का पिंजरा ही जमीन पर फेक दिया उसे यह करते हुए राधा ने देख लिया राधा ने मना किया तो उसकी सास ने राधा को ही डाट दिया इन सब बातों से राधा परिसान रहने लगी एक दिन राधा के पती ने परिसानी का कारण पूछा तो उसने सारी बात बता दी उसके पती ने राधा को पच्छियों की भलाई के लिए उनको पार्क में छोड़ने की सलाव दी अपने पती के कहने पर राधा ने उन दोनों पच्छियों को बाकी के पच्छियों के साथ पार्क में ही छोड़ दिया वह उनको कभी-कभी दाना देने पार्क में जाती थी अब सभी पार्क के पच्छी राधा के अच्छे मित्र बन गए थे पच्छी अब राधा के घर पर भी आने लगे राधा की सास को जब यह पता लगा तो वह गुस्सा हुई वह राधा को उसके माय के छोड़ने के लिए उसको साथ ले कर गई रास्ते में कुछ चोरों ने राधा की सास के गहने चुराने की कोशिस की तभी राधा के पच्छियों ने आकर चोरों पर हमला किया जिस से चोर भाग गये इसके बाद राधा और उसकी सास घर ही लौट आये अब राधा की सास के सोच पच्छियों के प्रती बदल चुकी थी उसने राधा से कहा कि अब हम दोनों चुडिया को दाना देने चला करेंगे और पहले के दो पच्छियों को घर वापस लेकर आएंगे यह बात सुनकर राधा बहुत खुस हुई तो दोस्तो अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही हमें कमेंट करके बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी थैंक्यू वीडियो दे एकने गिल्यू